हेलो एवरीवन, मैं एडवोकेट कीर्ति भारद्वाज आज आपका आपके अपने YouTube channel Bhardwaj law academy में एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके सामने Haryana Ada के लिए जो जीके की सीरीज़ हमने स्टार्ट की थी उसकी नेक्स्ट वीडियो लेकर आई हूँ। अगर आपको आपके चैनल पर आ रही वीडियोस पसंद आए तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगर कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में लिखना न भूलें, जिसका जवाब हम एज सून एज पॉसिबल आपको देने की कोशिश करेंगे। तो आज के इस टॉपिक में हम कॉन्स्टिट्यूशन पर नज़र मारने वाले हैं। अब आप लोगों का सवाल होगा कि कॉन्स्टिट्यूशन तो मैम सिलेबस में ही नहीं है, तो भैया constitution is a part of syllabus. अगर हरियाणा जा रहे हो और कॉन्स्टिट्यूशन नहीं करके जा रहे तो आप एक बहुत ही बड़ी बेवकूफ़ी करके जाएंगे। तो हमें इस बेवकूफ़ी को नहीं करना है और कॉन्स्टिट्यूशन पर भी बराबर नज़र जो है रखते हुए आगे बढ़ना है। तो AMENDMENT OF CONSTITUTION, CONSTITUTION में जो संशोधन है वो कैसे, कब और कहाँ करना है, क्या बेसिकली उसकी प्रक्रिया है, उसके बारे में आज की टॉपिक हम डिस्कस करेंगे। अगर आपको ये हैंड रिटन नोट्स चाहिए तो आप हमारे telegram ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। Part 20 article 368 AMENDMENT OF CONSTITUTION, यानी कि संशोधन, संविधान में जो संशोधन है उसके बारे में बात करता है। आज की इस क्लास में हम जो है प्रोसीजर कि कैसे किस प्रकार से आप कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट कर सकते हो, इसमें हम बेसिकली तीन amendment by simple majority, amendment by special majority, special majority plus consent of states. अब बात करते हैं सबसे पहले amendment by simple majority. Simple majority की अगर मैं बात करूं तो 51% अगर सिंपल डायरेक्ट स्ट्रेट फॉरवर्ड जब मेजॉरिटी होती है उसको इसके अंदर इंक्लूड किया गया है। इसमें हम क्या-क्या कर सकते हैं, इंक्लूड्स एडमिशन और establishment of new states, formation of new states, areas जो है स्टेट्स का उसमें alteration, boundaries names of existing states, किसी भी स्टेट का जैसे उत्तराखंड, उत्तरांचल, तेलंगाना जो है आपका बना दिया गया, छत्तीसगढ़ जो है आपका मध्य प्रदेश से डिवाइड किया गया, तो ये सारी की सारी creation, use of English language in the parliament, administration and control of schedule areas and schedule tribe, ये सभी जो 8 से 10 पॉइंट्स हमने डिस्कस किए ये सभी आप सिंपल मेजॉरिटी से कॉन्स्टिट्यूशन में संशोधन कर सकते हैं। उसके बाद आते हैं स्पेशल मेजॉरिटी पर। स्पेशल मेजॉरिटी जैसे कि बात की जा रही है दो तिहाई, स्पेशल मतलब दो तिहाई मेंबर्स जो हैं प्रेजेंट हैं ईच हाउस में, pass by the majority of two third members of the each house present and voting, and such majority must exceed 50%, यानी कि दो तिहाई लोकसभा प्लस दो तिहाई राज्यसभा, लेकिन टोटल जो है इन दोनों का लोकसभा और राज्यसभा का जो टोटल है वो 50% से एक्सीड करना चाहिए, वो होती है स्पेशल मेजॉरिटी। स्पेशल मेजॉरिटी से आप क्या-क्या अमेंडमेंट कर सकते हो, तो आप कर सकते हो भैया फंडामेंटल राइट्स में, आप अमेंडमेंट कर सकते हो डीपीएसपी में। Fundamental rights part 3 of the Indian constitution, DPSP directive principles of state policy, या वो एरिया जो कि सिंपल मेजॉरिटी और सिंपल मेजॉरिटी और दोबारा से रिपीट कर रहा हूँ, special majority plus consent of states, यानी कि जो सी अमेंडमेंट है, सी टाइप ऑफ अमेंडमेंट है जिससे आप अमेंडमेंट कर सकते हैं, उसमें कवर नहीं होते हैं वो सारे के सारे एरियाज को आप स्पेशल मेजॉरिटी या से कवर कर सकते हैं। अब बातें हैं थर्ड मेजॉरिटी जिसकी बात करते हैं, amendment by special majority. Special majority की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर पार्लियामेंट प्लस और में जो मौजूदा दो तिहाई का जो हमने क्लॉज बी यानी कि जो बी मेजॉरिटी थी वो प्लस उसमें एक चीज़ और ऐड कर दी, वो थी consent of the states, states की सहमति की बात करते हैं। ये बेसिकली अगर मैं कहूँ ना, ये दैट इज़ मोस्ट रिजिड, सबसे ज़्यादा रिजिड पार्ट इसी को इंक्लूड किया जाता है कि आप संविधान में संशोधन का सबसे कठिन तरीका यही आता है। बेसिकली ये तरीका जो है फेडरल स्ट्रक्चर जो है ना उसके रिलेटेड अगर कोई मैटर आता है तो ही इस तरीके को एग्जीक्यूशन में लाया जाता है। इस तरीके को अगर एग्जीक्यूशन में लेकर आना है तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, बिल जो है वही जो हमने स्पेशल मेजॉरिटी क्लॉज बी में पढ़ी थी, जो सेकंड बी थी, उसी को मेजॉरिटी दो तिहाई मेंबर और जो टोटल है दोनों ही हाउसेस का वो पचास परसेंट से एक्सीड करना चाहिए, ये हमने पढ़ा। उसके बाद अब बात करते हैं कि जैसे ही बिल जो है पास्ड हो जाता है, it must be ratified by the legislature of not less than one half of the states by the resolution to that effect. भैया जैसे ही पास हुआ उसके बाद बॉल गई कहाँ पर, स्टेट्स के। तो जिन स्टेट्स को ये इफेक्ट करता है उनका वन हाफ, उसका वन हाफ जो है वो उसको इफेक्ट उनसे उस रिजोल्यूशन को पास करवाना पड़ेगा। किन किन मैटर्स में आप इसको कर सकते हैं, manner of election of president, supreme court, high court, executive power of union and state, distribution of legislative power between union and state, representation of states in the parliament, या कोई भी सेवन शेड्यूल, सेवन शेड्यूल में तीन लिस्ट होती है, यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट। अब एक सवाल है मेरा कि CrPC is the subject of which list, comment box में जरूर लिखेगा। या last but not the least that is power of parliament to amend the constitution और उसका प्रोसीजर। अगर इन सात चीज़ों में बदलाव करना है या इनमें कोई संशोधन करना है तो आपको special majority plus the consent of the states is required, ये यहाँ पर कहा है भैया। इसी के साथ हमारा आज का टॉपिक खत्म होता है। अगर आपको Haryana Ada के जीके के बैच के साथ जुड़ना है तो आप हमें दिए गए नंबर पर कॉल या व्हाट्सअप करके क्वेरी ले सकते हैं। टोटल फीस है दो हज़ार रुपये। डेली मंडे टू फ्राइडे आपकी इसमें क्लासेस होती हैं तीन से चार। Live plus recorded lecture, hand written notes, daily basis पर क्लास, टेस्ट, सब कुछ इसमें कवर अप कराया जा रहा है। जीके के लिए आपको स्टैटिक जीके, करंट, सारा का सारा एरिया कवर कराया जा रहा है। तो अगर आपको इस बैच के साथ जुड़ना है तो आप हमें दिए गए नंबर पर कॉल या व्हाट्सअप कर सकते हैं। Thank you, all the best, पढ़ते रहें, साथ बनाए रखें।